इस्राइल पर रॉकेटों से हमला लगातार किया जा रहा और ये हमला हो रहा है हिजबुल्ला की तरफ से अब किस तरह से इसराइल इस रॉकेट्स को रोक नहीं पा रहा है और क्या वज़ा है कि इतना जादा नुकसान पिछले कुछ दिनों में इसराइल के शहरों में देखने को मिल रहा है हिजबुल्ला लगातार रॉकेट पर रॉकेट छोड़े जा रहा है बताये जा रहा है कि आप तो जो मिसाल सिस्टम है इसराइल का वो भी इन रॉकेट्स को नहीं पकड़ पा रहे हैं आकर इसके पीछे की वज़ा क्या है और इसराइल याके पर हमलों को क्यों नहीं रोक पा रहा है देखिये नीरूप पिछले 3-4 दिनों से हम देख रहे हैं कि हर रात को इसराइल पर जबर्दस रॉकेट से हमले हो रहे हैं जो रॉकेट्स और मिसाल की टेरिटरी के अंदर आ रही थी इसराइल का जो आईरेंड डूम सिस्टम है वो उसको हवा में ही खतम कर दे रहा था लेकिन पिछले तीन चार दिनों से हम देख रहे हैं कि नॉर्थ इसराइल जो है उत्तरी इलाका जो इसराइल का है यहां के रेसिडेंशल इलाकों पर रॉकेट्स गिर रहे हैं यहां के जो सरकारी इमारते हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है, जो मिलिटरी बेस हैं, वो निशाने पे हैं और कई सारे रॉकेट्स को यह आइरन डूम सिस्टम नहीं रोक पा रहा है और इसके चलते आप अगर रात की तस्वीरे देखें इसराइल की, तो पूरा आस्मान जो है वो ऐसा लगता है कि जैसे कोई आतिशबाजी हो रही है और सबसे बड़ी बात यह है कि हिजबुल्ला जो है, वो एक साथ अटैक कर रहा है यह हमने पहले भी इस पे चर्चा की थी कि आइरन डूम सिस्टम आखर फेल कहा हो रहा है इसकी एक बड़ी वज़ा है कि जैसे अभी पिछली रात कॉम ने देखा कि एक साथ तीन सो रॉकेट्स चंद सेकंड के अंदर तीन सो रॉकेट्स इसराइल पे इसकी वज़ा से आरन डूम सिस्टम एक साथ अगर बहुत सारे आप पे मिजाईल आ जाएं तो उसको ठीक से तो इसकी वज़ा से हम देख रहे हैं कि इसराइल में ये पहला मौका है काफी समय बाद जब हिजबुला के रॉकेट्स जो है वहां के लोग काफी डरे हुए हैं तो पहली बार ऐसा लगता है कि इसराइल जो है इसको लेके थोड़ा सा एक डिफेंसिव मोड में है और लेकिन अब एक नई बात निकल के सामने आई है कि तो हिजबुला के पास जो रॉकेट्स हैं जो मिजाइल हैं जो हत्यार हैं इसको हिजबुला ने लिबनोन से सीरिया के इलोपो शहर में ट्रांसफर कर दिया है अब ये पूरी कहानी समझनी पड़ेगी कि आखेर हिजबु जा रहा है कि सीरिया के इलोपो शहर में ट्रांसफर कर दिया है और इलोपो सीरिया में ट्रांसफर करने की वज़ा ये है कि वहां पर वेगनर आर्मी जो रूस की वेगनर आर्मी है जो पुतिन की बड़ी खास आर्मी मानी जाती है वेगनर आर्मी इसका बड़ा बेस है और यहाँ पे हिजबुल्ला ने अपनी हधियार ट्रांसफर कर दी है अब अलेपो में चुगी वेगनार आर्मी का बेस है तो अमेरिका और इसराइल दोनों सीधा इस एरिया पे कभी अटाइक नहीं करते हैं क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो यह फिर इसराइल रूस वर्स वर्स अमेरिका हो जाएगा या इसराइल वर्स रूस युद्ध का रूप हो जाएगा यह एक बड़ी बात मैंक ने बताई है कि एक तरफ इसराइल और यूएस है तो दूसरी तरफ रूस और इरान और बाकी देश जो आरब कंट्री के वो दिखाई दे रहे हैं ऐसे में कोई बड़ा हमला होता है तो फिर दो फाड़ में बढ़ जाएगी दो महार शक्तियां इनके साथ जुड़ जाएंगी लेकिन सबसे बड़ी बात यह है जिस हमास के मेता को मारा गया वो क्यू चोफ ए जरा मैं भो भी बताईए क्योंके हजबुला लगाता है रहा हमले कर रहा है लेकिन हमास यूश शानती के बात क्योंके बीच में ये खबर आ रा रही है कि शायद बीच का रास्ता कुछ शान के लान सहिता आझाराइम विप ई Parkन थे हमकिना भाहई तरह कर जर्चिता सिरी नीसे तरह के लें रहाराइम का जिर्पिश में मेझ परहआए पर अमें paranओ एंग पराती। आप अधुर किन अबने कisिप परातिय का जो समट में है? आफ पिन साफी झाडन कामाव, जी एक गिलए हो इस जितनी सौरीastern एंडेय आगा, डूसरी के एंडन सामनी आ और आछी आखेचल łईरस वर्स एड़ इडाय से निए भूमादीजियागर भूमधियस आगरम एक अबराम के खुटार एंडनी उसलिए ब्सक Fields victory और अर्श इसमें भी जो है मिजाइल्स हैं तो पुल मिलाके यह है कि अमेरिका ने अपने पूरे वार्शिप्स, सब्मरीन्स, मिजाइल्स, पिल्कुल। किसी कि वहां के लोग तक डर गई कि यह क्या हो रहा है। यह बड़ी बात है। रूस जो है इस पूरे मामले में जो है राने सब्सक्राइब तो रूस जो है वो पूरे इस मिडिली रीस्ट में अब इन्वाल हो चुका है जैसे यूसेस अबराहम लिंकन भेजा इनों ने शिप वैसे इनका वार्शिप है एड्मिरल गोष्करूफ तो यह गोष्करूफ को जो है वो रूस ने भेज दिया है तो कुल मिला के आप देखिए कि यह पूरा जो एरिया है यह एक वारूद के ढेर पर बठा हुआ है और दोनों तरफ से जो है वो यह प्लानिंग चल रही है कि कितना टाइम आप लेते हैं पूरी तैयारी करने के फेल पे तो इसके लिए एक प्लानिंग चल रहे है जो आप कह रही थी कि सी के चलते कई टाइम बाइंग जो है जो हम बीच बीच में जो एक युद्ध शानती की बात आ जाती है असल में युद्ध शानती की कोई बात नहीं है वो वार टैक्टिक्स होती है एक mental game चल रहा ह कि बहुत सारे देशों ने अपने फ्लाइट्स को खासों पर इसराइल या फिर इरान के उपर से उडान भरने से पिछे आगे आने वाले कुछ दिनों के लिए रोक दिया है। कि अगले 24 गंटे में इरान वो सकता है कि वार की गोश्चना कर दे और उसके बाद जिस तरह से हिस्बुल्ला की रॉकेट्स और मिजाइल इसराहिल पर बरस रहे हैं इसके चलते जो कंट्रीज हैं जिनकी फ्लाइट्स सीधा थी उनको सब कु डर था कि हो सकता है कि उनकी फ्ल कंट्रीज एसी हैं जो चाहें ना चाहें अब इसमें इन्वार में और अगर ये डारेक्ट वार होता है अभी तक इरान जो है वो एक प्रोक्सी के जरिये एक वार करने की कुशिश कर रहा है बिल्कुल अंदर से ही देश के बहुत सारे लोगों के आवाज उट रही है वार सीधे एरान करे या ना करे इसराइल पर डारेक्ट हमला करे कि ना करे क्योंकि इरान के स्थिपे बहुत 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 बैतर रही है एक बात तो अभी तक साफ है जो अभी तक समझ के आ रही है कि हजबुल्ला ने अपना सबसे बड़ा अटैक कर दिया इसराइल पे आज के महीं है तंप हिजब़ल्ला कािक्ट ए्la मिजपानी वायने ही लगत अवने टो एमाहि तो एक बात सफ है किरीमिननो अथ ए्रान को शामने रखाइप ऑर हे जो ही अभिल्ला के तहत है हिउ हिजबॉला के जरीये इसलिए को निशाना बनाया जारा है वहीं गाजा में इसलिए सबूसलों इसलिए माचा तुल की जराई हिए हमास जो हीजा के फfront अभी पहला हमला के तरफ से हैrist छाब गाट कह Savior और उसके बाद फिर आखरी में हो सकता है कि एरान जो है वो सीधा इसराइल पर अटाक करें तो अब कुल मिला कि एक टॉइम बॉम जो है वो जो टिक-टिक कर रहा है वैसी सिच्वेशन है और कभी भी एक बहुत बड़ा युद्ध जो है छिर सकता है तो आप समझ रहे हैं मिडिल इसके हालात पर लगातार हम चर्चा कर रहे हैं और यही आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से वहाँ पर स्थिति बनी हुई है यूएस है रसा है वो पूरी तरह से इन तमाम जो अरब कंट्री के जो देश है खास्तों पर इसराइल और इरान के पीछे है वो एक बड़ा संकेत दे रही है आप ये संकेत किस तरह से युद में बदलते हैं या फिर सभी देशे चाहते हैं कि यहाँ पर शांती हो जाए इस सिति नियंत्रण में हो जाए तो इस ख़बर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है आप बने रहे है झाल